ब्राट तो यू बाई टेक्नो स्पार्क 20 सीरी स्मार्टफोन्स नौवी कक्षा में पढ़ने वाली काश्विनी अपने पापा व्यभव के प्रचार में जुटी हुई है शुक्रवार को व्यभव गैलोत ने भीनमाल शेत्र में जनसंपर्क किया इस दोरान उन्होंने ग्रामनियों से संबाद किया और शेत्र की समस्याओं के बारे में बातचीत की इस दोरान व्यभव ने छेमकरी माता मंदिर में खीमज माता के दर्शन की वहीं व्यभव जो गाउं गाउं भी पहुँचे और वहां बिश्णोई समाज के आराधे गुरो जमभिश्वर भगवान के दर्शन कर आशिरवात प्राप्त किया इस दोरान व्यभव गहलोत ने कहा कि कॉंग्रेस सरकार जन कल्यान और विकास की राजनीती में विश्वास रखती है भाजपा की केंद्र सरकार और स्थानिय भाजपा सांसदों की उपेक्षा के कारण ही जालोर, साचोर, सिरोही जिला, पिछणा हुआ है आज भी यहाँ बुनियादी विकास की जरूरते जैसे ट्रेन, सडक, पानी, बिजली, रोजगार आदी की समस्याएं हैं उन्होंने कहा यदि आपको अपने चेतर की तरक्की चाहिए, बहतर शिक्षा, स्वास्त के साथ आधार बूत सुवधाएं चाहिए, तो सोच समझ कर वोट दे उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस महासचिप प्रियांका गांधी 14 अप्रेल को भीन माल आ रही है वैभब गहलोद की पत्नी हिमानश्री गहलोद भी इन दिनों जालोर लोकसभाट शेतर में सक्रिये हैं और प्रचार कर रही हैं उन्होंने शुक्रवार सुबह जालोर सबजी मंडी में आमजन से चर्चा की और जनता से वैभब गहलोद को आशिरवाद देने की अपील की उन्होंने महिलाओं से रुबरू होते हुए कहा कि लोकतंत्र में महिलाओं की भी बराबर की भूमिका है उन्होंने घर ग्रिहस्ती की गारी को रफतार देने, महंगाई से राहत के लिए अच्छी योजनाओं को लाने हैं और छेतर के विकास के लिए कॉंग्रिस को वोट देने की अपील की इस दोरान उन्होंने मंडी की वैपारियों से भी चर्चा की और उनकी समस्याएं जानी बीते दिनों पहले जन संपर्थ के दोरान हिमानश्री गहलोत ने माली समाज के लोगों को वोट करने की अपील की उन्होंने कहा हमारे समाज की मैंने कमी महसूस की है जो अशोक गहलोद ने समाज को आन और शान दी है उसको हमारा समाज सम्मान और शान क्यों नहीं दे रहा है माली समाज का कोई व्यक्ति कहीं भी जाता है तो यह क्यों नहीं कहता कि मेरा समाज मेरी शान आगे उन्होंने कहा कि यदि यहां से वैभब गैलो चुनाव हार जाते हैं तो यह बिजजती मेरी नहीं बलकि पूरे माली समाज की होगी राजधान तक के लिए जालोर से नरेश विश्णोई की रिपोर्ट जल मनें बलमने से धे जालो झालोरस फिर उन्होंने बравाय।